का मैं हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूँ।
भाजपा महानगर किसान मोर्चा के जिलाध्यक्ष राजेश सिंह पटेल ने बताया कि 12 फरवरी से भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर ग्राम परिक्रमा यात्रा का शुभारंभ होगा।
भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा राष्ट्रीय नेतृत्व ने एक अभियान चालू किया है किसान मोर्चा के बैनर तले ग्राम परिक्रमा यात्रा, जो इसका शुभारंभ 12 फरवरी को साढ़े बारह बजे के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय जेपी नड्डा जी, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी और किसान मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष सांसद राजकुमार चाहर जी के द्वारा इसका शुभारंभ किया जाएगा।
मोर्चा के जिलाध्यक्ष ने बताया कि ग्राम परिक्रमा यात्रा का शुभारंभ मुजफ्फरनगर के सुखताल से भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ एवं किसान मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजकुमार चाहर द्वारा किया जाएगा। प्रयागराज महानगर में किसान मोर्चा द्वारा भगवतपुर विकासखंड के अहमदपुर ग्राम पंचायत से जिले स्तर पर ग्राम परिक्रमा यात्रा का शुभारंभ कृषि यंत्र के पूजन के साथ किया जाएगा। उन्होंने आगे बताया कि इस ग्राम परिक्रमा यात्रा के माध्यम से किसान मोर्चा के कार्यकर्ता गांव में किसान, मजदूर तथा कृषि से जुड़े अन्य वर्गों से संपर्क स्थापित करेंगे और उनसे संवाद भी करेंगे, जिसके माध्यम से मोदी सरकार के योजनाओं पर चर्चा की जाएगी और किसानों की समस्याओं को दूर किया जाएगा।
इसी के तहत प्रयागराज महानगर में 12 फरवरी साढ़े बारह बजे भगवतपुर विकास खंड के अहमदपुर पावन ग्राम सभा से कृषि यंत्र का पूजन करने के उपरांत इस यात्रा का शुभारंभ क्षेत्र के विधायक राजनाथ सिंह जी और महानगर भाजपा के अध्यक्ष राजन केसरी के द्वारा किया जाएगा।
इस दौरान मोटे अनाज पैदा करने वाले किसानों को सम्मानित भी किया जाएगा। राजेश सिंह पटेल ने बताया कि मोदी सरकार किसानों के हितों की सरकार है और गांव गरीब किसान, मजदूर, खेत और खलिहान का विकास करना सरकार की प्रमुखता रही है। यही कारण है कि मोदी सरकार ने किसानों के हित में पीएम किसान सम्मान निधि, किसान क्रेडिट कार्ड, पीएम फसल बीमा योजना, पीएम कृषि सिंचाई योजना लागू किया है, जिसका लाभ किसानों को प्राप्त हो रहा है।
किसान, मजदूर, जवान की चौपाल लगा करके उनकी समस्याओं को सुनेंगे, उनकी आकांक्षाओं को जानेंगे। स्वागत अभिनंदन करते हुए आज प्रेस कॉन्फ्रेंस।
विकसित भारत के निर्माण में किसान एवं मजदूर भाइयों की महत्वपूर्ण भूमिका होगी।
जय हिंद,
यही कारण है मोदी सरकार का मानना है कि विकसित भारत की नींव हमारे किसान और मजदूर भाई ही रखेंगे।
हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूँ। ये कार्यक्रम किसान मोर्चा के नेतृत्व में 12 फरवरी से प्रारंभ करेंगे हम किस, किसान परिक्रमा यात्रा, ग्रामीण परिक्रमा यात्रा। उसके तहत हम लोग किसानों से, नौजवानों से संवाद करेंगे, उनकी समस्याओं को सुनेंगे।
इसका क्या उद्देश्य है?
इसका उद्देश्य ये है कि हम मतलब किसान मोर्चा के द्वारा गांव में जब भ्रमण करेंगे तो वहाँ की समस्याओं से और हमारी सरकार जो योजनाएं किसानों की लागू कर रही है वास्तव में उनको मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, ये हमारा उद्देश्य होगा।
इसकी शुरुआत शुरुआत कौन करेगा और समापन कौन करेगा?
और आगामी इसका शुरुआत 12 फरवरी को राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी मुजफ्फरनगर से करेंगे और इसका समापन 5 मार्च को समापन होगा, उसका भी मुख्य तय नहीं हुआ है। भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा राष्ट्रीय नेतृत्व
इस अवसर पर मीडिया प्रभारी राजेश केसरवानी, किसान मोर्चा के महामंत्री सनी सिंह, अंजनी सिंह, अरुण दुबे, दिव्यांशु शुक्ला, संदीप यादव, कृष्ण मोहन गुप्ता, विक्रम सिंह आदि उपस्थित रहे।
अभियान चालू किया है किसान मोर्चा के बैनर तले ग्राम परिक्रमा यात्रा, जो इसका शुभारंभ।